नमस्कार आप सभी का स्वागत इंडिया खवर लाइब में मैं होनू पाइने खवर आ रही है उत्तर प्रदेश के हमीरपूर से प्रुस्तोत हैं इंडिया खवर लाइब संबाद दाता पंकच कुमार शर्मा की एक रिपोर्ट जिहाब 52 पीठों के वाइसमा शरक्ति पीठ इस्थान को मा महिश्री के नाम से जानते हैं हमीरपूर जिले के सरीला तहसील में इस्तित मा महिश्री का इस्थान भेडी डाडा में है नवरात्ती पर वो को लेकर यहाँ पर नमामीत के दिन लाखों मा भक्त आते थे वा मंदिर प्रांगर में विशाल मेला का आयोजन होता था किन्तु कुरोना वाइरस महावारी के चलते मंदिर में ताला लगा दिया गया है वा मेला इस्थागित कर दिया गया है जिसके चलते मंदिर परसर में सन्ना ठाच छाया हुआ है बहीं मा महिश्री बिकास समीती ने सभी भक्तों से घर में रहने की अपील की है मंदिर परसर के आसपास प्लिस प्रशाषन का कड़ा पहरा है बहीं दूसरी ओर हमीरपुर जालोन बॉर्डर जलालपुर थाना छेतर बैदबापुल पर बेरियर लगा कर रास्ता सील कर दिया गया है जिसकी जिम्मेदारी थाना जलालपुर के सबस्पेक्टर नंद किशोर यादव मैं फोर्स के साथ स्वास्त भाग की टीम राजस्त भाग की टीम वा सेक्टर मजिस्टेट बिने कुमार विश्व कर्मा के साथ मौजूद रहे इंडिया कवर लाइप के लिए हमीर पूर से पंकच कुमार शर्मा की एक रिपोर्ट पुरातन और यहां नवद्रुगों के आज खासकर नमय के दिन यहां पर हज्जारों के लाखों मा भरता आते हैं और मेला में हजारों दुकाएं आतीं थी लेकिन आज इस महामारी की वज़े से यह हमारे सभी संस्चान खाली पड़े हैं मंदिल में ताले लगे हैं पुरिष प्रिशासन बराबर यहां पर अपनी सुरक्षा के लिए पैनाथ है और हमारी मेला कमेटी भी यहां चारों तरफ भू रही है कि किसी तरह कि कोई भी भा करना हो और हमारे जो सरकार के आदेश है उनका पालन किया जाए जिससे कि इस महामारी से सभी को शुषकारा मिले और यह तो मैया एक कृपा है अगले वर्ष देखेंगे अगले वर्ष यही सब भी भाड हो गई हमसे यही मैया से प्रस्ना करते हैं अभी फिलाव सभी लोग नियम का पालन कर रहे हैं ज्यादा भी भाड यहां होने नहीं की जा रही है और ना कुई लोग ज्यादा तर आ रहे हैं